जकात किस पर ये फर्ज है तो जकात जो है साहिब निसाब मुसल्मान पर फर्ज है जकात साहिब निसाब मुसल्मान पर फर्ज है कितनी धाई परसेंट तो पाइंट फाइप परसेंट उपर जकात और ये केसे देना है जकात का हिसाफ खमरी केलेंडर के हिसाफ से, चांद के केलेंडर के हिसाफ से, अंगरेजी केलेंडर से नहीं, नहीं तो लोग क्या है कि उससे अगर लेंगे, इसको समझना जरूरी है, मैंने कहा कि कई बार के फर्ज जो इबादात है, फर्ज चीजे हैं, उसके मसाइल जानना भी आप पर फर तो आजए अभ वो इसको से लेले कि नहीं हार मेरा जोए December से December अब क्या होता है किthat अगर इससे देता है, और वो इसके हिसाब से पूरा करता है तर्ड। chiar join video धर, तक दो लीड कर रहा है तो तो हर साल अगर वो तो 10-10 दीन वो लेट कर रहा है तो जेकर जोड़ होता हूं दस दिन की जकाद, वो खुद खा जाता है, खुद के खाने में उसके चली जाती है दस दिन की जकाद, तो ये समझना जरूर ही है कि खमरी केलेंडर के इसाब से उसको देना है, और ये एक साल होने पर देना है, इबने माजा की रिवायत है, अदिश नमबर 149, कि आईशा बात उन पर जकाते है, और ये हिसाब करकर दे, वो इसमें ताखिर ना करे जराबी, आदमी ना सोचा के ठीक है, हो तो गया उसके पास में, लेकिन ताखिर करता रहे, चलो दे देंगे भाई, दे देंगे भाई, तो ताखिर ना करे, जैसे ही वक्त हुआ दे दे, आज पर जिस्ते, ले गए, करज रेगे आपके पस, गुनागार हो गए आप, जैसे ही वक्त हो ताकिर ना करे, मोत कब आना किसको पता है, नहीं मालूग, जैसे ही वक्त हो उसको दे दे, जराब युसके था ताखिर ना करो, इसाब किताब करते हैं, ये नहीं अपनी मर्जी से जखात दे दो, उठाके दे दिया हो, इसाब किताब करें, कितना मेरे पास वेलेंस है, इतना मेरे पास बचेते हैं, इतना मेरे पास सोना है, इतना मेरे पास चांदी है, वो पूरा हिसाब करके वो जैसको दे जिस तरह हिसाब किताब करके इंकम टेक्स देता है, हिसाब कित शुर्च पूर को पूरПр पिंग उसाब के पान पिंगी तो मांज़तों के मैं अबुदाओध की रिभायत अबुदाओध अधीच नंबर 13 ini का चांदी पीषको 500 पिचराणूं गिराम इसको जकात इसको देना है यहानि देना है कि पूरे पर 500 गिराम पर वो जकात उसकी लगेगा इसको देना है अब जो इसके अंधर क्या पेन्य के जेवरात पर जखात है जो पेनने के जवरात है जकात है। गई लोग केते हैं नहीं है तो पेनने का इस्तिमाल की चीज़ इस पर जकात नहीं होती है। इस पर भी जकात है। ये अबुदाहूद की रिवायत है। हदीश नंबर एक हजार तीन सो बईयां से। पहर अरगात है। नहीं ज़कात है। अब शाहर रेगात है। नहीं दिता से डाली है। इससे मालूँ पढ़ता है क्पेनने के जवरात पर जकात है। तो ये जकात इसके contingent के पास एदागतों है। हे जेवरा तो इतनी अगर पिच्चा सी गिराम सोने से जादा है तोला अलग होता है तोले से लेंगे तो ये अलग उसका निसाब होता है कि उस वक्त के तोले में और अभी के तोले में फर्क आता है उस वक्त का आज 10 गिराम 10 को हम तोला करते हैं लेकिन उस वक्त का अगर तो किसी के पास में सोना नहीं है और चांदी भी नहीं है लेकिन अगर किसी के पास में पेसा है तो के से लेगा कि सोने के बराबर से ले तो कम तर से ली जाएगी कि शरियत ने आसानी दी है तो लुमा का कहते हैं कम तर से ली जाएगी तो चांदी के निसाब से उसको चांदी के करना है कि यह नहीं कि जैसे 600 ग्राम चांदी अगर चालीस का रेट है तो 600 ग्राम कि चोईस हजार रुपे चोईस हजार की बच्चत आपके पास में और एक साल उस पर बीद गया तो आपको उस पर चोईस हजार पर जकात देना है यह चांदी के साफ लिए अपर होगा एक ला इन्वेस्मेंट इसा की जहां पर आपने इसको इन्वेस्मेंट इसा किया है जब खरीद फरोग कम ज़्यादा होता है वो अलग चाहिए लेकिन आपने इन्वेस्मेंट जहां पर कर रखा उसको तो वहां पर रखा बचत का पैसा आपका तो आपको उसको पर जकात आपको और जो चीज आपने बेचने की नियस से ली है, जैसे कोई जमीन आपने लिए प्लाट ले लो, कि आज पेसा पढ़ा है, प्लाट ले लिया, अब क्या के लिया कि भाव बढ़ेगा तो बेचेंगे, तो क्या होगी आपका बिजनस हो गया, अब उस पी जकात देनी पड़ी, हा लिए वह फरोगत आपने उसके लिया, तो बागी इस्तिमाल के जो कितामाने उसपर जकात नहीं होती है, इसी तरह जो है, खेती में भी जकात होती है, खेती में 750 किलो ग्राम अनाज जब होता है, तो उस पर जो होती है, सभी भुखारी की चाधिस है, अधिस नंबर 1400 तरिय अगर ये बारिष से होता है यानि बारिष से हो या आपने कुछ महिरत नहीं कि आपने बीज बोया और बारिष हो गई आपको कुछ करना ही नहीं पड़ा और बारिष से वो फ़सल खड़ी हो गई तो कितना होगा दस परसेंट 10% आपको देना है उसके अंदर से यानि जिए आपको 10 टन हुआ 1000 किलो हुआ तो आपको 10% उसके अंदर से एक कॉंटल आपको देना है और अगर आप सीचाई से करते हैं यानि कि आपने उसे पंप लगाया सबमारुसिबल लगाया इसी तरह सीचाई करकर आपने पानी लाए उससे आपने उगाया तो फिर क्या देना है 5% देना है तो आपके मशकत अल्ला की वजल से हुआ अल्ला की बरकस से बालिश हो गई तो आपको 10% नहीं तो भी आपको 5% उसमें अदा करना है इसी तरह जानवरों में भी जगाते हैं लेकिन अमूमन हमारे पास में जाना रोते नहीं शेरों के अंदर तो मैं नहीं समझता हूँ अगर जो हो तो बाद में अगर किसके पास हो तो वो पूछ सकते हैं अमूमन हमारे पास में जानवर के मसले से जाता है तो जानवर हमारे पास में होते हैं तो हम इसका क्या करते या तो दूद के लिए इस्तिमाल करते हैं। तो आप गर में करते हैं, उस पर कोई जकात मैं है理ी है। आपके बाध रिपते हैं। वहुँंतच मेरे गरल में टुए उपिश हैं। तो हम वीज़ बकरिया पाल रुका है। जानवर नहीं बेशता है, वो दूद बेशता है, उससे मुक्तली मावे बगरा बनाता है, तो वो क्या होता है, फिर वो इंकम पर, उसको कि बिजनस हो गया, अब वो इंकम पर उसके बचत होगी, बचत पर जो है, उस विसाफ से उस पर डाइपर्स को देना पड़ेगा, वो 20% जकाट, जोगो बनाता है, किया, रख सकते हैं, आप अब सूच सकते हैं, मिलने वाली रकाम के लिए, अपनी अपनी तो ही नहीं, हात मीं नहीं, फिर कोड़ मिल गया तो बीस ल्कोर दीना पड़े तो कितना वी इसको रख सकते हैं यह इस तरह से उसकी जखाग तो यह जो है मसाइले इसके अंदर उसकी जखाग दी जखाही है